हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लाए हैं यूपी की फेमस सलोनी की रेसिपी, जिसे घुघरी भी बोलते हैं। ये ज़्यादातर लोग गांव में सुबह में नाश्ते में बनाते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। सलोनी बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है दो किलो नया आलू और इसे हमने तीन चार पानी में अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है और इसे हमने उबाल कर लिया है और इसका छिलका हमें जो है वो निकाल लेना है। इसका छिलका जो है वो हमने निकाल लिया है। तो अभी इसे हम कट कर लेंगे। आप चाहे तो छोटे या फिर बड़े साइज में इसे कट कर सकते हो। यहाँ पे हमने लिया है फ्रेश मटर, जिसे छीमी भी बोलते हैं। इसके दाने जो है वो हमने अलग करके लिए हैं। और यहाँ पे हमने लिया है कुछ फ्रेश धनिया, आठ दस लहसुन की कलियाँ, तीन चार लाल मिर्चें। आप चाहे तो हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे हमने लिया है जार और अभी इसमें हम डाल देंगे फ्रेश धनिया, आठ दस लहसुन की कलियाँ और तीन चार लाल मिर्चें और इसे हम मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। इसे हमने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है और मसाला जो है वो तैयार कर लिया है। कढ़ाई हमने गैस पर रख दिया है और अभी इसमें हम डाल देंगे छः चम्मच सरसों का तेल। तेल अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है तो इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच सौंफ। सौंफ जो है वो अच्छी तरीके से चटक चुका है तो अभी इसमें हम डाल देंगे कोहड़ोरी, जिसे बरी भी बोलते हैं, और इसका जो टेस्ट है वो सलोनी में बहुत ही अच्छा आता है। और इसे हम एक सेकंड के लिए सौते कर लेंगे। और अभी इसमें हम डाल देंगे मसाला जो हमने मिक्सी में ग्राइंड करके लिया है और इसे भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। दो ग्लास पानी हम सेम जार से पानी डाल रहे हैं जिसमें हमने मसाला ग्राइंड करके लिया था और इसे भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इसे भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। नमक नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। और अभी इसमें हम डाल देंगे फ्रेश मटर और इसे भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे हम ढककर 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पका लेंगे ताकि मटर जो है वो अच्छी तरीके से पक जाए। 10 मिनट हो चुके हैं और मटर जो है वो अच्छी तरीके से पक चुका है और मसाला जो है वो भी गाढ़ा हो चुका है। और अभी इसमें हम डाल देंगे बॉईल किया हुआ आलू। इसे हमने बॉईल कर लिया है और क्यूब्स में जो है वो कट करके लिया है। और इसे भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अभी इसमें हम डाल देंगे बारीक कट किया हुआ फ्रेश धनिया और इसे भी हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। आलू मटर की सलोनी जो है वो बनकर रेडी हो चुकी है। तो अभी हम गैस का फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इसे हमें एक प्लेट में सर्व कर लेना है। आलू मटर की सलोनी जो है वो बनकर रेडी हो चुकी है। अगर आपको मेरा ये रेसिपी अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।